प्यारे बच्चो आज हम चर्चा करेंगे जो हमारा 2020 में चित्रकला का जो पेपर था वो कैसा था और उसमें कौन-कौन से प्रिश्ण आये थे और हम आज समझने का प्रयास करेंगे कि जो हमारा कला का पेपर होगा या आएगा वो किस तरीके से आएगा कैसे खंडों में इसका पेपर है यह और इसमें बच्चो जो पहला जो है कि कते हैं सबसे पहले नर्देश दिया होगा यह नर्देश आप ध्यान से पढ़ लीजिए पेपर आपका तीन घंटे 15 मिनट का होता है और इसका पूर्णांक जो होता है वो सत्तर नंबर का होता है तीस नंबर जो अब जो होते हैं वह आपके और प्रोयक्ट के होती है तो आप को उस में जो है वह हो तीन प्रोजक्ट आपको मिलता है आपको अपना कला का काम करने के लिए निर्देश जो दिये गए अच्छे से पढ़ लीजिएगा तो यहां पर जो है मुख प्रश्ट तथा इसमें रखे प्रतेक उत्तर पत्र के दाहिने कोने पर अपना अनुक्रमांग जो है जो आपको मिलेगी ड्राइंग सब्सक्राइब करने के लिए सीट तो इसके दाहिने कोने पर आपको अपना अनुक्रमांग जो है अंकों में और सब्दों में साफ साफ लिखना है जआन दिजीए आपको और सब्सक्राहिक पर जो है वह आपको लिखना है आपका प्रश्ण बत्र बच्चों 11. 921 5 questo का यह कोई भी एक खंड का ही प्रश्ण करना है यानि का जो है आपको अनिवार है यानि सभी को करना है और खा और गा खंड में से आपको कोई भी एक प्रश्ण करना है ठीक है और इसके बाद जो दिया है बच्चों खंड का में जो है वो प्राकृतिक द्रसचित्रन ठीक अत्वा आको वालेखन और प्रावदिक्कला यानि खंड़का के भी जो करना आपको अनिवार है बच्चो उसके तीन भाग होंगे प्राक्रुतिक द्रुक देस्ट चित्रण पहला भाग होगा थी उसके बाद आलेखन होगा और तीसरा प्रावदिक्कला तो इस forced ज्यू कि आपको चित्रन करना है अब आगे देखिए बच्चों जो खंडखा होगा उसमें से उसके भी जो है इसमृतिचित्रन अथवा खंडगा से भारती चित्र कला में से किसी एक का ही उत्तर देना है जो । इसमें से आप स्मुर्ती चित्र अथुआ खंडगात से भारती चित्र कलाय में से किसी भी एक का उत्तर आपको देना है ठीक है अब हम चलते हैं अपने खंड का की ओर तो जो खंड का है बच्चो वह प्राकृतिक दर्शिचित्रन में जो है वह जो पृष्ण आता है अनिवा खंड है अनिवार का मतलब है कि आपको खंड का में या तो प्राकृतिक दर्शिक करना है या तो आले खंड करना है या तो फिर प्रावदिक वाला प्रशन आपको हल करना है ठीक है तो यहां पर देखिए प्राकृतिक दर्शिचित्रन में प्रशन आया है पहला अपने उत के पीछे छोटे बड़े पेड आकास में और दे पक्षी पेड़ों के पीछे उसा कालिन सूर्य दिख रहा हो सैर का अनंद लेने नदी की और जाता एक व्यक्ति तो यह आपको इतना बनाना है और जो यह बच्चों चित्र होगा यह सहींजन जो होगा वह सपस्ट होना चाहि करनेके लिए जीत्र होगों का प्रयोग करना है ठीक है कि मोलते हैं पहलcles परेज़ों करते समय कि किस सरी तरीके से अ만 dar Miy Timothy रहाइब हो सही रचना पर फेख्च के मैं पंद्रा नमबर हैं साध्य योजन के बचों साड़े साथ नमबर दिए जाएंगे और सुसंगत रंगो का चेन और उनका प्रयोग उसके लिए पंद्रा नमबर निधारित किये गए। और आकर्शा केवाम सामानि प्रभाव वाले उसके लिए जो है साड़े साथ नमबर दिखाए गए हैं तो ये बच्चो प्राक्तिक दर्शी चित्रन से संबंदित प्रशन जो है इसके पहले जो वीडियो बनाया था मैंने वो उसमें बताया गया है आप उसको जाके जरूर द लेने के लिए नदी के और जाते हुए व्यक्ति को भी दिखाया गया है किस तरीके से कलर करना है कौन से वटर कलर का यूज करना है यह सब उसमें बताया गया तो आप जो है वो जाकर के प्रिश्ण इस प्रिश्ण का उत्तर जो है आप देख सकते हैं वीडियो क्लासेज मे तो अब आगे बढ़ते हैं बच्चो जो आलेखन है या तो यह करना है आपको पार्ट अथवा दिया हुआ अथवा का मतलब यह है कि या तो यह करना है या तो यह करना है या तो यह तो ठीक है एक प्रिश्ण जो आपको हल करना होगा अब हम चलते हैं आलेखन की और दिवाली पर्वहेत उप्यूप्त हो दीपावली के लिए 420 पर आफ्लाइक यह करने के लिए आपको नहीं आलेखन में 3 डंगों को प्रयोग करना को न मौलिक्ता के लिए 15 नमबर दिए गए हैं विदियों और उत्तमरंग संगति के लिए 15 नमबर निधारित 10 cm की छाइन की लुए काई लुए तुक्ते तरगे जो है बना करके आपको अलिखन बनाना है इसे संबंद वीडियो क्लास जो है चैनल पर डली हुई है क्लास 10 की कला की प्लेलिस्ट में अब हम चलते हैं प्रावदिक कला की और तो यहां पर देखिए प्रावदिक कला का भी दिया है तो इसमें पांच पृष्णों में से किनी तीन के उत्तर आपको देने हैं प्रतेक पृष्णों के अंक समान है और प्रतेक उत्तर की रचना में निर्दिष्ट रेखाएं रैस्दात्मक रेखाएं एवां अभीष्ट रेखाएं सपस्ट होनी चाहिए रफकार के लिए जो है वो स्वेथ फुलिस के पेपर जो है मिल आसे 8-50 मिटर दूरी पर और बाविन दूर रखना है और उससे दिये गए वर्त पर इसपस्ट रिखाएं हमें खीजनी है इसके पाद जो है एक त्रभूज आब आसा की रचना करना है जिसका परिमाप जो है एबी सी की रचना करना है त्रभूज की जिसके कोने के नाम 12 सेंटीमीटर भूजाओं का अनपाद दिया हुआ 3,5 और 6 ठीक है तो यहाँ पर हमें उस्तरभूज की रचना करनी है फिर है 4 सेंटीमीटर भूजा के समसर्भूज की रचना जयामिती विदी दौरा कीजिए सर्भूज की अंतरगत एक आ करसक जयामिती आलेखन जो है बन 12,5 सेंटीमीटर दी हुई है और एडी जो दिया हुआ है वो 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है और मद्य का कोण उनके बीच का 60 डिग्री का एंगल दिया गया है समांतर चत्रभूज के 6 रफल के बराबर जो है हमें एक आयत की भी रचना करनी है ठीक है तो यह आपका हो गया अ निरूपक भिन गयात करना है और मापणी पर 3 मीटर और साथ डेसी मीटर दूरी को प्रदर्सित हमें करना है इसमें तीनों के लिए जो है पांच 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 यानि तीनों के लिए यह निमबर दारित किये गये हैं अगले आगे खंड की और बढ़ते है बच्चों हम इस खंडा में जो है इसमें जो है डो भुभाग दी गए और और वा ठीकल औना एन्हीं भागों को हमें बनाना आवाला भी हमें करना है और वंए टार ही गरना है तो अब इस्मृती चित्रन से यहां पर को Спूर्टी जो है जो यह दिया हो और यहां पर सबसे बड़ी बात यह है आपको द्यान लखनेएं कि छित्र जो है आपका 15 सेंटी मिटरश से छोटा नहीं हो नहياं दो यहां पर देखेंगे यहां पर रेखा प्र। सौता ह्वे जो है के raps के लिए चार नमबर नि धारित किये चार नमर नितारित किये गए विए उसके नमबर है तो यहां पर जो है देखिए A, B, C, D, 4 विकल्प दिये गए हैं यानि बाल्टी और मग बनाना है, पुस्तक और पैन है, चाता है, हांकिस्टिक और गेंध है तो यहाँ पर यह किस तरीके से बनाना है, इसका जो है वीडियो भी प्लेलिस्ट में डला हुआ है बचो, इन में से जो भी दिये हुए हैं इसमें से यह चीज़ ध्यान दिजेगा, कोई भी एक करना है, A, B, C, D, A, 4 विकल्प है इसमें से कोई भी एक आपको बनाना है, ठीक है, 15 सेंटीमीटर से छोटा नहीं होना चाहिए चित्र या तो कुस्ता कॉर्पेंट बना दीजे आप, या तो छाता बना दीजे, बाल्टी या तो मग बना दीजे, ठीक है, हाँ की स्टिक और गेन बना सकते हैं तो इसमें से कोई भी एक प्रिश्ण आपको करना रहेगा, आगे बढ़ते हैं जो खंडबा, या इसे भी करना निवार है, और बाद दोनों आपको बनाने हैं, तो इसमें क्या करना है, बच्चो कि किसी एक का स्मर्ती चित्रन पैंसिल के द्वारा करना है, और सेडिंग व या आम का चित्र आपको बनाना है, उसमें पत्तियां भी होनी चाहिए, या तो सलजम पत्ती के साथ बनाना है, या तो गाजर का चित्र बनाना है पत्ती के साथ में, या तो फिर दो केले एक जोड़ा में, या दो केले जो हैं साथ में जोड़े हुए आपको बनाने हैं, त आपके स्मृति चित्र पर जो है दो चित्र बनेंगे जो शेडिंग वर्क वाले हैं ये एक चित्र जो रहेगा वह आपका इसमें से होगा खंड आमे से और दूसरा चेत्र और किल वा में यह खंडगा को हल करना है, दो में से कोई भी एक ही खंड आप करेंगी, तिक दोनों खंड़ों को आपको हल नहीं करना है, तो यहाँ पर जो खंडगा है वो भारती चित्रकला से संबंदित है, तो यहाँ पर भारती चित्रकला की विशेशताओं का उलेख जो है वो संशेप म और यहां पर जो है कुछ विकल्ब दिए गए हैं उसमें से प्रिष्णों को हल करना है तिक यहाँ पर भी तीसरा चित्रा के लए प्रिष्ण इकल्प करना है इसके अबिल से कướकं लिए और आपको करना है बच्चोंrim भाट थो समय लैंक पढ़ना करते हैं इसके आपको करना जरूर29 परेम की इसमर्ठीक दिभी समता हमिप दुरुप संबंदित मैंने वीडियो बनाएं बच्चों तो यह तो आप प्राकृतिक दर्से चित्रन कर सकते हैं यहां पर देख़े इसमें विकल्प दिये हैं यह जो विकल्प आपको करने रहेंगे तो मैं यह आपका पेपर है इसके विकल्प देख लीजिएगा ठीक है तो यह जो है बच्चों आपके इसमें दस जो है वेगलपिक उत्तर दिये हुए हैं तो यह होगे आपका पेपर आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपका पेपर आएगा ठीक है तो आप ध्यान से करिएगा अपना पेपर जिन बातों को बताया गया है दिन जाना और एक वाटर बॉटल लेके जाना है ठीक है और एक पुराना कपड़ा भी जरूर रखीएगा तो यह ताकि आप अपना ब्रस पोच सके तो उमीद है बच्चो कि आपको पेपर किस तरीके से करना है वो समझ में आ गया होगा और आपके आने वाले एक्जाम के लिए आ आप सभी को बेस्ट अफ लाग धन्यवाद बच्चों